नमस्कार प्यारे बच्चों, मेरा नाम राजकुमार, लोकमान्य रूरल इंटर कॉलेज महेवा एटाबा, वड़जी सिक्षक, कच्छा दस, बड़ज विसे के नस्ती कर्ण भागतीन को लेकर के आप लोगों के बीच में हजिर हूँ प्यारे बच्चों, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा इग्यान गंगा प्रोजेक्ट के अंतरगत चलाई जा रही ऑन्लाइन क्लासेज में आप सभी का हार्दित्वागत है प्यारे बच्चों, प्यारे भाग तीन में आज हमारे जो मुख्य चर्चा के बिंदु रहेंगे वो इस पकार हैं हम अढ्ध्यन करेंगे पूर वियान का अव्लोकन अर्थात इस अध्याय के पहरे भाग और दूसरे भाग में हमसे जो अध्यन किया था उसका takim पर अबलोकन करेंगे खड़ी नस्तीकर प्रणाली के गुर्दोसों की चार्चा की जाएगी लेटी नस्तीकर प्रणाली और खड़ी नस्तीकर प्रणाली में अंतर का अधियन करेंगे लटकती नस्तीकर प्रणाली क्या होती है इसके बारे हम जानेंगे लटकती हुई नस्तिकर्ण प्रणाली के गुर्त था दोशाओं का अध्यन करेंगे उप्योग तो नस्तिकर्ण प्रणाली का चैन करेंगे कि कौन्सी प्रणाली सबसे अच्छी है उप्योगी है किस विफाई के लिए इस बात का मध्यन करेंगे अंत में आपको ग्रहकार अभ्याद प्रस्म दिये जाएंगे चलिए चर्चा को आगे बढ़ाते हुए अबलोकन करते हैं पूर्जञान का प्यारे बच्चो इस अध्याय के पहले भाग में हमने अध्यन किया था कि नस्ती करण प्रणाली क्या होती है उसकी विशेष्टाएं क्या है उसके उपियोगिता क्या है उसकी गोंदोस्व का हमने अध्यन किया था साथ ही हमने बिबिन्य प्रकार की नस्ती करण प्रणालीयों का अध्यन किया था नस्तिकरण की तीन प्रणालियां महत्पूर्ण है पहली है लेटी हुई नस्तिकरण प्रणाली तूसरी थी हमारी खड़ी नस्तिकरण प्रणाली जिसकी हम कुछ विदियों का अध्यान कर चुके थे और अंत में हमारी है लटकती हुई नस्तिकरण पढ़ाली में अध्याय के इस भाग में अध्यन करेंगे आरब करते हैं कि खड़ी नस्तिकरण पढ़ाली के गुण हमने पिछले भाग में खड़ी नस्तिकरण पढ़ाली के वारे में जाना था उसके लिए क्या-क्या आवाफिक सामगरी होनी चाहिए इसी के साथ में हम जानेंगे कि खड़ी नस्तिकरण पणाली में कौन-कौन से कुण होते हैं पहला चर्चा करते हैं पत्रों को स्रच्छित रहना इस पणाली के अंतरगत पत्रों को फोल्डर में रखा जाता है जिससे उनके कटने, फटने या आपस में मिलने का भय नहीं रहता है अतहर इस पणाली के उपियोग से पत्र पुरच्छित रहते हैं प्यारे बच्चों, जैसा कि हम आपको पूर्ब में बता चुके हैं जो लेटी हुई नस्तिकरण प्रणाली होती है उनकी सारी विजियों का अगर हम अध्यन करते हैं तो पाते हैं कि खड़ी नस्तिकरण प्रणाली मैं लेटी हुई नस्तिकरण प्रणाली की तुल्ला में पत्र अधित फुरक्षित रहते हैं पत्रों को निकालने बापुने रखने में फुगधा इस प्रणाली में संकेत काड द्वारा पत्रों को सरलता से प्राप्त किया जा सकता है बे अनपस्तिती काड के उपियोग द्वारा सरलता से प्रणे वहां पर टखा जा सकता है अतार इस साइल प्रणाली में पत्रों को लगाने एवं निकालने में समय बास्तरम कम लगता है तो प्यारे बच्चो इसमें सबस्तित क्या है खड़ी नश्वारा प्रणाली में कि पत्रों को निकालने में और पुन्हें रखने में बहुत आसानी होती है आसानी से इसकार को किया जा सकता है समय बस्तरम की बचत की जा सकती है प्यारे बच्चो नसीकर्ण की यह प्रणाली बहुती सुबिवस्तित है बेग्यानिक है अतर फाइलिंग की सबसे उत्तम आधनिक एबम सर्वस्रेष्ट माही जाती है क्योंकि इसमें बेग्यानिक सिधान्त के आदार पर पत्रों का रख रखाव यह जाता है लोचदार प्रणाली यह प्रणाली लोचदार है इसमें फोल्डरों की संख्या को आवशक्ता अमसार गटाये जा सकता है बढ़या भी जा सकता है अर्थाथ थोड़ी महंगी अवश्य होगी लेकिन आवशक्ता अमसार हम कैबिनेट को खईद करके अलमारियों को खईदर के पत्रों को अधिक से अधिक मात्रा में रख सकते हैं गोपनियता की बात करें, तो कह सकते हैं कि खड़ी नस्तिकरन पढ़ाली का सबसे बड़ा गुड़ होता है, वो गोपनियतार होता है, क्योंकि इसमें पत्र अलमारी के अंदर रहते हैं, और उनमें अलमारी में अगर ताला लगा दिया जाता है, तो पत्रों की पूरी गोपन के विखरने का भैब इस प्रणाली के अंतर्गत पत्रों को फोल्डर में खुला ही रखा जाता है जिससे पत्रों के विखरने का भैब लगा रहता है तो फौलडर में रखते हैं ? खुला रखते हैं तो जा सी भी छुख होने पर पत्रों के बिखरने का भ喜歡 बना रहता है । धूने में समय लगना इसस प्रणाली में यदि फॉल्डर गलत इसना पर रख दिया जाता है तो उसे धूने में अधिक समय वास्तरम लगता है माल लीजिए किसी लिपिक की तुर्टी के वज़े से फोल्डर गलस इसान पर रख दिया तो वे फोल्डर आसानी से नहीं मिलेगा उसे ढूनने में कटना ही होगी अधिक इस्थान की आवसकता प्यारे बच्चो जैसा कि मैंने आपको बताया इस प्रणाली में लकड़ी या लोहे की अलमाली का प्रियोग किया जाता है जो की अधिक इस्थान गिरती है यदि हमारे कारेलेक है आकारी छोटा है तो वहाँ पर यह प्रणाली ज्यादा कारगर नहीं रहेगी खर्चीली परणाली यह परणाली अधिक खर्चीली होती है छोटे ब्यापारियों के लिए इसका प्रियोग करना संबब नहीं हो पाता है तक्नीकी ज्यान की आवशक्ता इस परणाली है तो बिसेस तक्नीकी ज्यान की आवशक्ता होती है पहरे बच्चों इसमें फाइलिक करने के लिए पूरा टेक्निकल जानकारी होनी चाहिए बेदवर तरीके से पत्रों को लगाना निकालना आना चाहिए अनिधा की दसा में या प्रणाली के लिए उप्योगी नहीं रहेगी आ चलिए आगे चप्चा करते हैं नसीकर्ण की खड़ी और लेटी हुई पणाली में अंतिर्ख पहले आधरम देखें कि खड़ी नस्तिकरण पढ़ाली में कौन-कौन सी बिसेशा होती हैं उनके आधार पर हम दोनों की तुलना करते हैं कि किस पढ़ाली में किस पकार पत्र रखे जाते हैं तो हम इसका अध्यन करते हैं पत्र रखने का धंके आधार पर देखें तो कह सकते हैं कि खड़ी नस्तिकरण पढ़ाली में पत्रों को खड़ा करके रखा जाता है प्यारे बच्चों जैसा कि मैंने आपको बताया कि खड़ी नस्तिकरण पढ़ाली में पत्र खड़ी अवस्था में रखे जाते हैं और लि खड़ी नस्तिकरण पणाली में पत्रों के साथ में उसके उत्तर भी रखे जाते हैं। लेटी हुई नस्तिकरण पणाली का अधर पर देखें तो इसमें पत्रों के साथ उत्तर नहीं रखे जाते हैं। यदि हम पत्रों के बांदने के अधर पर देखें तो हम कह सकते हैं इसमें पत्रों को बांद कर नहीं रखा जाता है अर्था खड़ी नस्तीकरण पढ़ाली में पत्रों को खुला रखा जाता है वहीं लेटी हुई नस्तीकरण पढ़ाली में पत्रों को बांद कर रखा जाता है कि अगर अगर कहंचे के अधर पर कहें तो कि खड़ी नस्तिक्र पणाली में केविनेड्स होती हैं दराजे होती हैं जो कि काफी महंगी होती है वहीं लेटी हुई नस्तिकर अगर चर्चा करें तो कह सकते हैं यह पणाली कम खर्चीनी होती है पत्रों को ढूनेने के अधर पर देखें तो कहते हैं कि खड़ी नस्तिकरण पणाली में पत्रों को ढूनना काफी आसान होता है आसानी से पत्र ढूने जा सकते हैं अगर लेटी हुई नस्तिकर पढाली को और देखें तो इसमें पत्रों को ढूनने में खड़ी नस्तिकर पढाली के तुलना में अधिक समय लगता है पत्रों का कटना फटने का दर पर देखें तो इसमें पत्रों के कटने फटने का डर नहीं रहता है क्योंकि ना तो पत्रों में छेट के जाते हैं और ना ही पत्रों को बांद करके रखा जाता है तो जिससे उनके कटने फटने का डर नहीं रहता है लेटी हुई नसीकर पडाली में पत्रों में पंचिंग मसीन की साहता से छेट के जाते हैं जिससे उनके कटने ये फटने का भर बना रहता है अगर पत्रों को ढूणने के अलग पका आगने चार्चा करें तो कह सकते हैं इसमें पत्रों के मिलने के अलग पका जाते हrations से हम पत्रों को दूर भी सकते हैं अब हम लेटिव नेस्टिकर्ण पढ़ाली की बात करें तो इसमें पत्रों के आपस में मिलने का भय रहता है क्योंकि यह फाइल पदती जो है लेटिवी पदती है उसमें पत्र आपस में मिल सकते हैं लोज के अगर बात करें यह अधिक लोज़दार होती है इसमें कितनी भी संख्या में पत्रों को हम लगा सकते हैं आवर सक्तान साथ पत्रों को इसमें पत्रों की संख्या के अधार पर इस प्रणाली में फाइलिंग के लिए बढ़ा जा सकता है और लेटी हुई नस्तिकर प्रणाली की बात करें तो यह कम लोज़दार होती है इसमें इस फाइल में निश्चिती पत्र आएंगे अधिक पत्रों को उसमें रखना संभव नहीं हो तो कहेंगे खड़ी नस्तिकर प्रणाली गोपनी ऊटी हे हैं इसमें पत्रों में गोपनी इता बशली हैलेटार पत्रों को को यह आसानी से देख़ता है चलिए चर्चा को आगे बढ़ते हुए अध्यन करते हैं तीजरे मेंबर की पढ़ाली जो है वो थी हमारी नस्ती करण की लटकती पढ़ाली प्यारे बच्चों जैसा कि मैंने आपको बताया कि यह जो पंदती है वह जो खड़ी नस्ती करण पढ़ाली है उसी का संसोधित एवंबिक्सित रूप है इसमें भी पत्र खड़ी हवस्ताम ही रहते हैं किन्त में तली पर टिके न होकर अधर में लटके रहते हैं जिस कारण से इस प्रणाली को नस्तिकर्ण की लटकती प्रणाली कहा जाता है तो प्यारे बच्चों इसमें क्या है पत्र आपके खड़ी अबस्तामार रहेंगे लेकिन वे लटके रहेंगे तली पर नहीं रखे जाते हैं चलिए इसके लिए भी देखते हैं आपस्कै चीजां कहा करें होती हैं इसके लिए दराजे भी जरूरी हैं केविनेट्स जिस प्रकार से खड़ी नस्तिकर्ण प्रणाली में केविनेट की जबर परती है ठीक उसी प्रकार लटकती हुई guiding में रहें वी के विनेट की आशकता ह होती है लेकिन इसकी जो अल्माली होती है खड़ी नस्तीकरण पढ़ाली की तुलना में जायदा गहरी होती है फोल्डर की चर्चा करें तो जिस प्रकार खड़ी नस्तीकरण पढ़ाली में फोल्डर की अवसकता होती है ठीक उसी प्रकार इसमें भी फोल्डर की अवसकता होती है किन्तु जो लटक्तिव नस्तीकरण पढ़ाली होती है उसके folder खड़ी नस्तिकरण पढ़ाली से भिन होते हैं जिनका एक सेरा दूसरे से बड़ा होता है जिसके रंग भी भिन भिन होते हैं जैसा कि आप शित्र में देख रहे हैं रंग भी different कलगी ये फाइला होती है तो कह सकते हैं कि इसके एक सरे पर धातू की छड़ लगी हो रहती है जो दूसरे किनारे तक जाती है जिसमें दराजें अलमारी की दीवार तथा फोल्डर खानों में लटके रहते हैं चलिए तीजे नमबर पर बात करते हैं सूची की सूची इस प्रणाली की प्रवक मिसेश्ता यहा है कि इसमें प्रथक से सूची बनाने की आवशक्ता नहीं होती है इसमें फोल्डर पर चिटें लगी रहती हैं वे ही सूची का काम करती हैं ग्रहाकों पर जिन पर ग्रहाकों की सूचनाई लखी रहती हैं इनी चिटों के आधार पर हम पत्रों को आसानी से ढून सकते हैं तो ये तीन चीज़ें इसमें महत को थी पहला था आपका कैबिनेट दूसरा था फोल्डर और तीसरा है सूचे अब बात आती है कि लटक्ती नस्तिकरण पढ़ाली के गुण पहला दूसरा रालता होती है कि सभी कियोंकि सभी नाम पढ़े जया सकते हैं कि इसमें फोल्डर फोल्डर लगे हुए है फोल्डर पर चिस लगए हुई है चिप-पर डिटेउस Jewelry में लिख हुए हो आसानी से पत्रों की टीटेल को पढ़ सकते हैं या जो चिट है उसकों पढ़ सकते हैं और उसी क्यादार पर पत्रों को आसानी से हम ढून सकते हैं पत्रों के मुढने या फटने का भैने प्यारे बच्चों इसमें पत्रों को छेट करके नहीं रशा जाता है इस कारण से उनके कटने फटने का भै नहीं रहता है और दूसरे पत्र जो हैं फोल्डर के अंदर लटकती हुई अवस्था में रहते हैं तुटे होने की कम संभावना यदि कोई फोल्डर इधर से उधर हो जाता है तो रंग बिन होने के कारण आसानी से पता चल जाता है तो प्यारे बच्चो इसमें हम आसानी से अगर कोई फाइल दूसरे फोल्डर में चले जाती है तो रंग की आदार पर हमको ढूंद करके इस कि ऐसान पर लगा सकते हैं सूची बनाने की अवशक्ता नहीं इस प्रनाली में प्रथक से सूची मनानी की अवशक्ता नहीं होती है 2. समय की बिचत तनाली में पत्रों को निकालने और रखने में अपेच्छा करत इस प्रणाली में पत्रों को निकालने और रखने में अपेच्छा करत जितनी भी हमने विधियां पढ़ी हैं उनकी तुल्ना में कम समय लगता है चलिए अब चर्चा करते हैं लटकती नस्तीकर पढ़ाली के दोशों की कुछ दोश होते हैं वैसे ये आजकल खूब प्रचलण में हैं बहुत कम इसमें समस्याइं होती हैं दोश होती हैं लेकिन मुक्ष दोस इतका जो है वह ही खर्चिली है क्योंकि जितनी पंदती हैं हमें पढ़ी वह इतनी महगी नहीं है उन सब की तुलना लगर की जाए तो यह पढ़ाली काफी महगी होती है छोटे कार्याले के लिए अनुप्यूक्त यह पढ़ाली छोटे कार्याले के लिए अनुप्यूक्त है उप्यूक्त नहीं है क्योंकि अन की तुलना में यह काफी खर् योग तो नहीं होती हैं चलिए अगे बढ़ाते हुए चर्चा को आगे बढ़ाते हुए कार्याले के अंसार उप्युक्त पराली का चैन करना सीखते हैं प्यारे बच्चो आप तक हमने विभिन्द प्रकार की विधियों के बारे में जाना था अब हम इस अध्याय के इस भाग में जानेंगे कि कौन से ब्यवसाई के लिए किस प्रकार की फाइलिंग उचित मानी जाती है माल लिजिए कोई पान वाला चाट पकोड़ी वाला हलवाई ठेले वाला यानि कि जो चोटे सरपर बहुती सामान आने ये ब्यापर करते हैं बहुत जादा अपम के पास पत्र नहीं आते हैं छोटे चोटे बिल बाउचर ही उसके पास न्गतेहित एक हमानी जाती है अध्यापत, एक अध्यापत के पास में कुछ छोटे-छोटे पेपर होते हैं, विद्यारतियों के सब्सक्राइब कावज होते हैं, उनके खुद के डॉकुमेंट्स होते हैं, तो उन सभी के लिए लोहे की सलाकों वाली फाइल उचित मानी जाते हैं, जिसमें पत्रों को अधिक पत्र एक अध्यापत और इन लोगों की तुलना में अधिक पत्र आते हैं, इंजीनियर है, डॉक्टर हैं, तो इनके लिए कार्ड बोर्ड फाइल उचित मानी जाते हैं, एक दफ्ती, दफ्ती को उपर सीता बताया, जैसा कि मैंने आपको बताया, उसमें पत्रों को उनतेती वार ये रखते चले जाते हैं, माल लीजिये, आयतर ब्यवाग या बाड़ जिकर ब्यवाग का बकील है, उसके लिए फोल्डर फाइल उचित मानी जाती है, साजेदारी, ब्यापार या थोग ब्यापार है, तो उनके लिए शेनन फाइल, यानि की केबिनेट जो फ पारियाल है, सायुक्त इसकंद कंपनी, जॉइंट इस्टॉप कंपनी होती है, उनके लिए खड़ी फाइल प्रणाली उचित मानी जाती है, क्योंकि इनके पास में अन्य ब्यापारियों की तुलना में अधिक पत्र आते हैं, बड़ी कंपनियां है, बड़े ज्यादा मात् पुछ्ट कालेगे अगर बात करें, तो उसके लिए खड़ी नस्तिकर प्रणाली उचित मानी जाती है, प्यारे बच्चों हमने यह जाना कि किस ब्याप्शाय के लिए कौन सी प्रणाली उचित है, आपने सीखा, अब हमारा यह अत्याय नस्तिकर समापन की ओर है, आपने इस भाग में जाना कि खड़ी नस्तिकर प्रणाली की जो शेश विदियां थी, वे कौन कौन सी थी, खड़ी नस्तिकर प्रणाली के गुर्दोसों के बारे में जाना, लेटी नस्तिकर प्रणाली और खड़ी नस्तिकर प्रणाली में अंतर जाना, लटकती नस्तिकर प्रण एक उसमापन की यूर है हम आपको ग्रहकार देते हैं नस्ती करंड की खड़ी और लेटी प्रणाली में अंतर लखिए प्यारे बच्चों बोर एक्जाम में यह प्रस्न अक्सर पूसर जाता है कि नस्तिकरण की खड़ी और लेटी हुई प्रणाली में अंतर लखिए तो आप इसको अनुवार रूप से त्यार कीजिए परिच्छा में उपयोगी रहेगा और आपके बिवारिक जीवर में भी यह प्रस्न लाफकारी होगा खड़ी नस्तिकरण प्रणाली की आवश्चर सामग्री का नाम लिखिए एक खड़ी नस्तिकरण प्रणाली में क्या-क्या होना चाहिए जैसा कि मैंने आपको बताया एक कैबिनेट होनी चाहिए फोल्डर प्रियोग किस बिदी में किया जाता है तो प्यारे बच्चों अनपसिती काड का प्रियोग खड़ी नस्तिकर पढ़ाली के अंतरगत किया जाता है निम्द लिखित के लिए उप्युक्त बिदी का नाम लिखिए सरकारी कारयाले में कौनसी बिदी उप्युक्त रहती है बड़ा ब्यापारिक कारयाले में कौनसी बिदी उप्युक्त रहेगी मध्यम आकार का अगर ब्यापारिक कारयाले है तो कौनसी बिदी उप्युक्त रह हम फाइलाओं का रख रखाओ कर लेगते हैं। कर लेगते हैं। कर लेगते हैं।